हेलो एवरीवन, क्या है हाल, क्या Shaitaan का हो गया बुरा हाल। तो आज की वीडियो में Shaitaan movie की हाइप, एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में जानेंगे। क्या भाई, क्या ऐसा क्यों लग रहा है कि Shaitaan की हाइप गिरती नजर आ रही है? दया कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। क्या Shaitaan हिट होगी या फ्लॉप या बॉक्स ऑफिस पर खलास? जैसा कि Shaitaan के ट्रेलर को देखने के बाद फैंस के बीच एक्साइटमेंट बहुत ज्यादा हो गई थी कि ये फिल्म थोड़ा हट के है। अगर देखे तो सलार और डंकी और हनुमान को भी ले लो, इसके बाद किसी भी फिल्म की हाइप नजर नहीं आ रही थी। सीधा लोग कल्कि के लिए एक्साइटेड थे, बट Shaitaan के ट्रेलर ने वो जादू चलाया कि कुछ लोगों ने बोला कि मेकर साहब ये लोग पैसे हमें Shaitaan अभी दिखा दो। खैर Shaitaan की हाइप अब भी है, बट एडवांस बुकिंग रिपोर्ट थोड़ा निराश करती नजर आती है। साइकिलिंग की रिपोर्ट के अनुसार अभी तक ऑल इंडिया पैंतालीस सौ शोज ओपन किए गए हैं और सिर्फ अभी तक सत्ताईस हजार टिकट बिके हैं। अराउंड पैंसठ लाख के लमसम कलेक्शन बनता नजर आ रहा है। तो भाई कम तो है, कलेक्शन कम से कम एक करोड़ के पार रहता तो ठीक रहता। हालांकि अभी तक पूरे शोज ओपन नहीं हुए हैं। मुंबई में एक हजार शोज, दिल्ली में साढ़े पांच सौ, यूपी में तीन सौ छाछठ। अभी और शोज ऐड किए जाएंगे तो कलेक्शन बढ़ जाएगा। अभी लगभग तीन दिन बचे हैं तो Shaitaan को लंबी उछाल मारना पड़ेगा, नहीं तो पहले दिन दो तीन करोड़ में सिमट जाएगी। जो मुझे तो ऐसा नहीं लगता कि Ajay Devgn की मूवी हो और ओपनिंग डे में सिर्फ दो तीन करोड़ कमाए। वहीं जब सलमान भाई की किसी का भाई किसी की जान ने पंद्रह करोड़ प्लस कमाए थे, तो Shaitaan तो डिजर्व करती है कि कम से कम बीस करोड़ कमाए। अब स्टार का स्टारडम कब काम आएगा भाई? हाँ ये भी है कि जिस फिल्म की बहुत ज्यादा हाइप नहीं होती, ऑडियंस को पता रहता है कि शोज हाउसफुल नहीं होंगे, तो ज्यादातर ऐसी फिल्मों के लिए लोग खिड़की से ही टिकट लेंगे जो ऑनलाइन से थोड़ा कम रेट के मिलते हैं। तो Shaitaan का एडवांस बुकिंग ऑफलाइन शायद बेहतर हो जाए। वैसे तीन दिन बचे हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि मेकर्स कुछ तो करना पड़ेगा जो हाइप को फिर से बूस्ट करे, या कोई ग्लिम्स या कोई ऐसी चीज जो ऑडियंस को शॉक्ड कर दे। वेल जो भी है, हम तो Shaitaan देखने जाएंगे, झंडे गाड़ कर आएंगे, फिर रिव्यू बताएंगे। सो वेल आप बताओ आप Shaitaan के लिए कितना एक्साइटेड हैं? तो मिलते हैं अगली वीडियो में।